हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बेक तू माई चैनल, ऊज मैं फिर से एक बार अप लोग एक सामने हाजेर हो गई हूं अपने एक नीव वीडियो के साथ, तो फ्रेंड्स देखिए अभी हम लोग मुल्नार और Takeddy के विजीट के बाद, अब हम लोग जा रहे हैं LEP पे, और जो हमा फेक टूर का यहां पर हमार प्रोग्राम है, अलपे के लिए तो रास्ते घाल और नहीं कम चलिए शहर्षाफ हा तो इसाइ रास्ते में तो जाते समय पड़ा था यह जाल २ूर You हाusबोट जोए केवल दो ही जगे चलाइ जाती हैं। जिसम सी केरल है और दूसरा कश्मीर है कश्मीर में हासबोट को सीकारा तो मेई हाँस बोटी कुलते हैं। देखिए हम लोग पोँच गये हैं, अपने और यहां पे देखिए हासबोट में अब लोगाए है तो मैं आपको आगे बताओंगी कि हाउस बोट का जो फेयर था वो कितना था और क्या-क्या फैसिलिटी हमने यहां पे देखी है तो फ्रेंड्स यहां अलपे में जो हाउस बोट चलती है उसका अलग-अलग फेयर होता है, अलग-अलग टाइप की होते है तो जैसे कि अगर कोई कपल है और उनको सेपरेट हाउस बोट लेना है तो वो भी मिल जाता है यहां पे और उसका फेयर अलग होता है और उसके अलावा यहां पे अगर आप ग्रूप में है तो ग्रूप के साथ भी अलग हाउस बोट का होता है जैसे कि हम लोग जिस houseboat को हमने book किया था उसमें 10 कमरे थे तो अलग-अलग family उसमें रुकी हुई थी और उसके अलावा उकर जो था वो पुरा restaurant था और इसका fare जो था friends वो 5000 था पर night के हिसाब से था तो हम लोग एक रात वहाँ पर रुके थे और 5000 हमने यहाँ पर पे किया था तो friends जब आप यहाँ houseboat में आएंगे तो यहाँ पर आने के बाद आपका welcome करते हैं और उसके बाद जो भी आपका lunch है, dinner है और शाम की चाय और snacks उसके साथ रहता है तो यह सारा कुछ यह लोग देते हैं और उसके अलावा यहाँ पर रात को music भी चलाते हैं और candle light डिनर भी कराते हैं तो facility बहुत अच्छी देते हैं और room का जो maintain है काफी अच्छा रहता है और सब कुछ facility वहाँ पर all level कराते हैं और उसके अलावा जैसे आपके member जो है आपके बेट पर नहीं आपा रहे हैं तो अलग से यह सारे चीचों की देवस्ताजी करते हैं और उसके अलावा फ्रेंड्स यहां पर मतलब की केरला की केरमेन फीज जो है काफी फेमस है तो वो भी यहां पर खा सकते हैं उसका और उसके अलावा फ्रेंड्स यहां पर यह लोग लेके जाते हैं और छोटी नाव में फिर बिठा के पूरे गाउं का मतलब नजारा दिख हम इसको छोड़ देते हैं हाउस बोट को और उसके अलामा देखिए फ्रेंड्स यहां पर हम लोग आ गए हैं बीच पे तो फ्रेंड्स यह जो बीच है यह है अलेपे बीच और नौ बज़े जब हमने हाउस बोट से अपना चेक आउट कर दिया था उसके बाद यहां से यह द फिर हम आगे स्टेशन पर और एलेपे स्टेशन था वहां से फिर हमने अपनी ट्रेंड ले ली और चले आए हम लोग अपनी जगह पे और हमारा जो कैब ड्राइवर था वो पूरे टाइम हमारे साथ बना हुआ था पूरा मुनार से लेके यहां लेपे तक और बहुत अच् खर्च किया और उसके अलावा आप कितना क्या कहां पर यूज करते हैं कितने इवेंट यूज करते हैं यह तो आपके उपर डिपेंड है लेकिन एर तो फ्रेंड्स यहां पर राउंड ओफ में जो हमारा फेयर पड़ा यहां पर अलेपे का यह आट से नौ हजार के बीच मे और काफी खुबसूरत है और तो आप लोग भी प्लान जरूर बनाईएगा फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स मेरी यह वीडियो आप लोगों को कैसी लगी इसे कमेंट बाक्स में लिखके जरूर बताईएगा और मिलते हैं अपने एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए पाल लोगों को कि लिए भाल आप लोगों का भीश खुबसूर विए.